अगर आपकी पत्नी आपको आत्महत्या करने की धमकी देती है या आत्महत्या करने का नाटक करती है या आपको मानसिक रूप से परेशान करती है, आपको थ्रेट करती है कि आपको झूठे केस में फंसवा देगी, तो ऐसी सिचुएशन में पति को क्या करना चाहिए? कैसे अपनी गृहस्थी को बचाए, उसको बसाए या उस औरत को सबक सिखाए, या कल को कोर्ट में केस हो भी जाए तो उससे कैसे लड़े, कैसे उससे जीते। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम जानेंगे इन्हीं सभी सवालों का जवाब। सबसे पहले हम बात करते हैं आत्महत्या की। आत्महत्या करना भी अपराध है सेक्शन 309 आईपीसी में। इसमें एक साल तक की सज़ा और जुर्माना दोनों हो सकते हैं। इसके अलावा अगर थ्रेट की बात करें तो सेक्शन 506 के फर्स्ट पार्ट के अकॉर्डिंग अगर आपको कोई सिंपल थ्रेट करता है नुकसान पहुंचाने की, तो उसको दो साल तक की सज़ा और जुर्माना दोनों हो सकते हैं। इसके अलावा अगर इसी सेक्शन 506 के सेकंड पार्ट की बात की जाए, अगर वो आपको थ्रेट करता है कि आपको जान से मरवा देगा या फिर खुद मार देगा या फिर किसी से आपको बहुत ज़्यादा चोट पहुंचा देगा या खुद भी बहुत ज़्यादा चोट पहुंचा देगा, तो उसको सात साल तक की सज़ा और जुर्माना दोनों हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर पत्नी आत्महत्या की कोशिश करे या ऐसा नाटक करे तो क्या करना चाहिए। सबसे पहले आपको चाहिए कि आप उसकी वीडियो बनाएं, चोरी छिपे बनाएं, उसको बिल्कुल भी भनक नहीं लगने दें कि आप उसकी वीडियो बना रहे हैं। ये सबसे अच्छा सबूत होगा। कल को अगर कोर्ट में कोई केस होता है या कल को सच में भगवान ना करे वो मर भी जाए, तो ऐसे में वो वीडियो आपके काम आएगी। देखिए ये पहले परेशान करती थी, नाटक करती थी। सेकंड, उसकी ये हरकतें अपने आसपास रहने वाले पड़ोसियों को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को बताएं, क्योंकि वही बात है कि भगवान ना करे कल को अगर उसको कुछ हो भी जाता है, क्योंकि कई बार इंसान सोचता है कि मैं मरने का नाटक करूँ, ये दूसरा डर जाए, सच में वो मर भी जाता है। एक्सीडेंटली ऐसे भी लोग, ऐसे भी हो जाता है कि लोग मर भी जाते हैं। तो वैसे अगर आप किसी को कोर्ट में एविडेंस के लिए कहेंगे या पुलिस स्टेशन चलने के लिए कहेंगे, गवाही के लिए कहेंगे तो कोई जाएगा नहीं। लेकिन आपने किसी के सामने अपनी सिचुएशन रखी होगी, बात रखी होगी, उसको बताया होगा या उसने आपकी पत्नी से बात की होगी, तो कल को वो हिम्मत करके कोर्ट में भी जा सकता है, पुलिस में भी जा सकता है और आपके फेवर में गवाही दे भी सकता है। इसलिए ऐसे लोगों का सपोर्ट जरूर ले, पीछे ना हटे। थर्ड, आपको 112 नंबर पर कॉल करनी चाहिए। नॉर्मली इसमें सवाल ये उठता है कि इंसान सोचता है कि मैंने कॉल की, पत्नी और ज़्यादा भड़क जाएगी, परेशान करेगी, चिल्लाएगी, लड़ेगी, तो कॉल करने को अवॉइड करते हैं और उसको बर्दाश्त कर लेते हैं। तो अगर ऐसे आप खुद नहीं कर सकते तो आप किसी और से कॉल करवा सकते हैं, वो भी एक सबूत होगा जा। लेकिन अगर आप के पास ऐसा कुछ सिस्टम नहीं है कि आप किसी को यारे प्यारे दोस्त को बोल करके कॉल कराए, तो आप चुपचाप खुद भी कॉल कर सकते हैं। जब आप कॉल करें तो पुलिस आपसे आपका घर का ज़रूर एड्रेस पूछेगी। जैसे कि नॉर्मली आपने एक सौ बारह नंबर पर कॉल किया तो उसके बाद कॉल ट्रांसफ़र होकर थाने चली जाती है, थाने से पीसीआर आपको कॉल करती है और आपका एड्रेस पूछती है। तो ऐसे में आप कह सकते हैं कि जी आ, मेरी आप मेरी पत्नी से बातचीत होगी, आपको कोई झगड़ा नहीं है, आपको आने की ज़रूरत नहीं है। अगर वे स्टेटमेंट के लिए भी कहते हैं तो आप जा करके पुलिस स्टेशन में स्टेटमेंट देकर आ सकते हैं। लेकिन नॉर्मली ये आपके लिए एक अच्छा सबूत हो जाता है। कल को अगर कोर्ट में केस चल रहा है तो आप आरटीआई के थ्रू अपनी कोर्ट की डिटेल निकलवा सकते हैं और दिखा सकते हैं, देखिए जी मैं परेशान था, मेरी पत्नी सच में आत्महत्या की धमकी देती थी, मुझे परेशान करती थी, इसलिए मैंने कॉल भी की हुई है। तो ऐसे evidence बड़े काम आते हैं। अभी ये नॉर्मली बातें लगती है, लेकिन जब कोर्ट में केस चलते हैं तो यही evidence आपको केस भी जिताते हैं। फोर्थ, रिटर्न कंप्लेंट। आपको चाहिए कि आप अपनी पत्नी की रिटर्न कंप्लेंट दें। वैसे नॉर्मली ये होता है कि इंसान सोचता है कि मैं कंप्लेंट करूंगा, पुलिस मेरी एफआईआर रजिस्टर करेगी नहीं तो फ़ायदा क्या देने का। बिल्कुल आपकी बात ठीक है। नॉर्मली अगर वाइफ जाती है तो उसकी एफआईआर रजिस्टर हो जाएगी, लेकिन आप जाएंगे तो आपकी एफआईआर रजिस्टर नहीं होगी। लेकिन कल को यही चीज़ है जो आपको कल को कोर्ट में केस जिताएगी। इसलिए चुपचाप जा कर के, चोरी छिपे जा कर के, कैसे भी हो जाकर पुलिस में कंप्लेंट करें। इसमें एक सबसे बड़ी बात और भी आती है कि नॉर्मली इंसान सोचता है कि मैं पुलिस में जाऊंगा, कंप्लेंट करूंगा, या ऐसी कुछ बात होगी, घर में और झगड़ा होगा, या फिर मजबूरी में कल को पत्नी भी पुलिस बुला ले या आपको बुलानी भी पड़ जाए या आपका कोई जानकार बुला भी ले तो झगड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए? ऐसी सिचुएशन में अगर आपने पुलिस को कॉल भी किया, बुलाया भी है, तो पत्नी को ये दिखाए कि तुझे बचाने के लिए मैंने पुलिस को बुलाया है, तुझे बचाना चाहता हूँ, तुझे प्यार कर, करता हूँ, इसलिए मैंने ऐसा किया है। कभी भी ये शो ना होने दे कि आप सबूत इकट्ठा करें। चुपचाप सबूत इकट्ठा करें, लेकिन उसको कभी भी शो नहीं होने दें। और तभी इतने इतना ज़्यादा नाटक करती है, नौटंकियाँ करती है, तो थोड़ा अगर एक्टिंग इंसान भी कर ले तो उसमें कोई बुराई नहीं है। तो अगर ऐसे हालात हो जाए तो बिल्कुल थोड़ी सी एक्टिंग करें और उसको ऐसा ही दिखाएं, लेकिन चुपचाप सबूत इकट्ठा करते रहें। इसके बाद सवाल उठता है कि इन सब चीज़ों से फ़ायदा क्या होगा। सपोज कीजिए कल को आपकी वाइफ ने आपके ऊपर दहेज का केस कर दिया, तो ऐसी सिचुएशन में आप ये evidence दिखाकर केस जीत सकते हैं। सपोज कीजिए evidence चल रही है, आप उसे सवाल पूछते हैं कि आपने कभी आत्महत्या की धमकी दी थी, तो वो मना करेगी, आप उसको वीडियो दिखा सकते हैं। आप कह सकते हैं कि भी कभी पुलिस पर कॉल की हो और पुलिस आई हो, तो वो मना करेगी, लेकिन आप दिखा सकते हैं नहीं ये कॉल हुई थी और पुलिस आई भी थी और इसके बाद इसमें मैंने कंप्लेंट भी दी हुई है, आप कंप्लेंट भी दिखा सकते हैं। वो नॉर्मली ये कहेगी चोरी छिपे की होगी, लेकिन evidence तो evidence है। आप पुलिस में गए हैं, आपने कंप्लेंट किया, आपने रिटर्न कंप्लेंट किया, तो मतलब आप परेशान थे तो इसलिए आपने किया। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपकी पत्नी सच में आपको बहुत ज़्यादा परेशान करती है और आपको उसको तलाक दे देना चाहिए, तो कल को आप इस आधार पर उससे तलाक भी ले सकते हैं। बिल्कुल, क्योंकि ये भी एक क्रुएल्टी का आधार है। क्रुएल्टी के बेस पर आपको तलाक आसानी से मिल जाएगा। ये सभी चीज़ें आपको तलाक दिलाने में आसानी होगी।
इसके अलावा एक बात और भी करते हैं कि सपोज कीजिए कि चलो ये तो हम आदमी के बारे में बात करें कि एक पति है, उसके पास ये evidence है और वो कैसे केस जीते, कैसे हैंडल करे, सिचुएशन करे। लेकिन अगर पत्नी के फेवर की बात करते हैं, अगर पत्नी को केस जीतना हो और ऐसा पति कर दे तो क्या करना चाहिए? तो ऐसी कंडीशन में सिंपल, अगर पति ने सारे evidence पत्नी के खिलाफ जुटा ली है और पति के और पत्नी के पास कोई evidence नहीं है, उसको भाई कोर्ट में जाने के बाद ही पता लगता है कि मेरे खिलाफ पति के पास इतने सारे evidence है तो केस कैसे जीतूँ। तो सिंपल, जब पति ये सारे सबूत रखे तो वो जो भी पुलिस ऑफिसर है जो अपॉइंट होगा उसको कॉल करें और उसको बुलाए कि भी मेरे पति ने जब आपके, आपको मेरे खिलाफ ये कंप्लेंट दी थी तो उस वक्त आपने एफ आई आर रजिस्टर क्यों नहीं की। तो सिंपल पुलिस वाले का एक ही जवाब होगा कि इस केस में जान नहीं थी या केस मुझे सही नहीं लगा इसलिए मैंने एफ आई आर रजिस्टर नहीं की। बस वही एक सबूत होता है आपके पास जिसको दिखा करके आप बच सकती है। आप ये कह सकती है कि देखिए जब पुलिस को ही उनकी बात सही नहीं लगी तो सच में वो सही होगी ही नहीं, वरना मेरे पति की कंप्लेंट रजिस्टर कर ली जाती और मेरे खिलाफ एक्शन ज़रूर होता और आज मैं जेल में होती। तो वैसे दोनों ही पक्षों की बात की, एक पक्ष की बात कहना भी खैर गलत होता है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। जुड़े रहिए ऐसे ही नई नई चीज़ों के लिए, नई नई जानकारियों के लिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।